श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज दस्वे भाव में रहेंगे जी हाँ दस्वे भाव में चंद्रमा का होना आपके लिए अच्छा रहेगा ये दिन आपके लिए लाबकारी सिद्ध होगा दस्वा भाव हमारा कर्मक्षेत्र है ये भाव हमारे कामकाज के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है जिस वज़े से आप आपको इस समय में अपने कार्यक्षेत्र में मान प्रतिष्ठा मिलेगी आपको इस समय में धन कमाने के नए रास्ते नए जरीये मिल सकते हैं जो लोग बिजनिस करते हैं उनके लिए ये समय काफी बढ़िया रहेगा आप इस समय में खुल कर निवेश कर सकते हैं निवेश के लिए पैसों के लेंदेन करने के लिए ये समय काफी अनुकुल है ये दिन पूरी तरह से आप ही के फेवर में रहेगा दिन का पूरा लाब उठाए और अपने जीवन के हर पल का आनन ले इस समय में आपके सहयोगी आपकी मदद करेंगे आपका मन अपने काम में लगेगा आपके कामों का फल आपको अवश्य मिलेगा जो लोग नोकरी ढून रहे है उनके लिए समय शुब है प्रयास करे आपको अच्छी जावप मिल सकती है कारेक्षेत्र में चंद्रमा के होने का मतलब ही यही है कि कोई भी खाली नहीं रहेगा सब को काम मिलेगा करमों का फल इ साथ सजावट का या जरूरत का नया सामान भी इस समय में आ सकता है जो सामान काफी दिनों से लेने की आप सोच रहे थे वो आप इस दिन ले पाओगे इस समय में आपको आपकी माता का सुख भी मिलेगा इस समय में आपके ससुराल पक से भी आपको धन्नापोनी की संभाव जो लोग राजनीती में हैं उन लोगों को इस समय में खास तोर पर फायदा होने वाला है राजनीती के ख्षेतर में आपको नाम वप्रतिष्ठा मिलेगी धन की प्राप्ति भी होगी और राजनीती के ख्षेतर में आप सफल रहोगे अगर स्टूडंस की बात करें तो स्टू लोग आप से प्रभावित होगे इस समय में आप प्रसन्न रहोगे खुश रहोगे पॉजिटिव सोच से आगे बढ़ोगे इस समय में आपको पारिवारिक सुख की प्राप्ति होगी परिवार के साथ खुश्या मनाने के लिए ये समय अच्छा रहेगा अगर स्वास्त की बा अपने सांस लेने और छोडने का वक्त उस पोज के मुताबिक सही होना चाहिए जी हां अपनी सांस लेना या छोडना काफी मायने रखता है ये दिन आपके लिए आर्थिक सिदी के हिसाब से भी काफी बढ़िया रहेगा विदिश से धनकामाने के मोके भी इस समय में आपको म देलेंगे कुल मिलाकर ये दिन बहुत अच्छा जाएगा बहुत अच्छा साभी दोने वाला है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणा आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलत प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं अगर आप क अपने जीवन में आगए बढ़ने में रुकावटे उत्पन्द होती है। इससे उन्नती में बाधा आती है। इसलिए आप अपने जुते चपलों को उनकी जगय फेर ठीक प्रकार से रखे। दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, ये तो बहुत ही ग जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर क आती दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ ज इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखें, जी हाँ साप सुतरा रखना है, और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है, दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखे, पूरी तरे से साप सुत्रा रखे, क्लीन रखे साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्यूंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्छरा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर पसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकड़ी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकड़ी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करे दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साप सुत्रा रखे मुख्यदार, मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटें नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हां इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटना ये घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद